गाइस अब देखिए, मैं अपने सिर्फ हैंड से ही मोशन कर रहा हूँ और इसे ऑन ऑफ कर रहा हूँ। Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं नरेश और मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक Rechargeable Headlamp जो कि मैंने Meesho से परचेस किया था, जिसका मैं इस वीडियो में रिव्यू करूंगा और इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करूंगा। तो जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं अब आपको इसके अंदर दिखाता हूँ इसके अंदर आपको क्या-क्या मिलने वाला है। तो चलिए फिर अब करता हूँ मैं इसकी unboxing और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलने वाला है। तो गाइज ये है हमारा Headlamp और इसके साथ मिलने वाली है कि USB C type charging cable. तो गाइज बॉक्स के अंदर आपको दो चीज़ें मिलने वाली है, एक Headlamp और एक चार्जिंग केबल। तो गाइज अब Headlamp के मटेरियल की बात करें, इसके अंदर सिलिकॉन और ABS plastic material use किया हुआ है। तो गाइज इस Headlamp के अंदर आपको दो तरह की लाइट मिलने वाली है, एक कॉब लाइट और एक XPE light. Cob light के अंदर आपको टोटल 40 बल्ब मिलने वाले हैं और यहाँ पर XPE light में आपको एक बल्ब मिलने वाला है। तो गाइस मोड की बात करें तो इसके अंदर आपको टोटल 5 मोड मिलने वाले हैं। दो मिलेंगे आपको कॉब लाइट के अंदर और दो मिलेंगे आपको XPE light के अंदर, और जो पांचवा मोड होगा वो होगा फ्लैश लाइट मोड, जिसमें ये दोनों लाइट एक साथ फ्लैश करेगी। तो गाइस Headlamp के साइड में आपको एक बॉक्स मिलेगा, यहाँ पे आपको दो बटन मिलेंगे, एक पावर बटन है और दूसरा मोशन सेंसर का बटन है। आप जैसे ही पावर बटन दबाओगे तो आपकी लाइट जलना स्टार्ट करेगी। पावर बटन से आप पांचों मोड्स को एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आप पावर बटन को एक बार प्रेस करोगे तो हमारा फर्स्ट मोड ऑन हो जाएगा। तो गाइस देख सकते हैं कॉब लाइट अपने 100% कैपेसिटी पर रन कर रही है। ये हमारा फर्स्ट मोड है। अब गाइस बात करते हैं कि सेकंड मोड को कैसे एक्टिवेट करें। सेकंड मोड को एक्टिवेट करने के लिए गाइस आपको इसे डबल क्लिक करना पड़ेगा। तो गाइस अब देख सकते हैं हमारी कॉब लाइट अपने 40% ब्राइटनेस पे रन कर रही है। ये हमारा सेकंड मोड है। तो गाइस अब बात करते हैं तीसरे मोड की। तीसरे मोड को एक्टिवेट करने के लिए हमें पावर बटन को 3 बार प्रेस करना पड़ेगा, 1 2 3। तो गाइस अब हमारी XPE light अपने 100% कैपेसिटी पे रन कर रही है। अब बात करते हैं गाइस फोर्थ मोड की। तो फोर्थ मोड पे जाने के लिए पावर बटन को आपको 4 बार प्रेस करना पड़ेगा, 1 2 3 4। तो गाइस अब हमारी XPE light अपने 40% ब्राइटनेस पे रन कर रही है। तो ये हमारा फोर्थ मोड है। अब बात करते हैं गाइस फिफ्थ मोड की। तो गाइस फिफ्थ मोड पे जाने के लिए आपको पावर बटन को 2 मिनट्स तक प्रेस करके रखना पड़ेगा, 1 2। तो गाइस हमारा फ्लैश लाइट मोड ऑन हो चुका है, जो कि हमारा फिफ्थ मोड है। तो गाइस मोशन सेंसर को ऑन करने के लिए पहले आपको किसी भी मोड में लाइट को ऑन करना पड़ेगा, वो नीचे रेड लाइट ऑन हो गई है। अब आपको क्या करना है, पावर बटन के ठीक बगल में मोशन सेंसर का बटन है, तो आपको उसे प्रेस करना पड़ेगा। जैसे आप इसे प्रेस करोगे यहाँ पे ग्रीन लाइट ऑन हो जाएगी रेड के साथ में, तो मतलब हमारा मोशन सेंसर ऑन हो चुका है। तो गाइज आप देख सकते हैं, आप सिर्फ हैंड की मूवमेंट से, अब अपने हैंड की मूवमेंट से ही on off on off on off. तो गाइज ब्रांड की बात करें तो एज सच कोई ब्रांड नेम इसमें मेंशन नहीं है। ये प्रोडक्ट मेरे को Meesho पे दिखाता तो मैंने वहाँ से परचेस कर लिया। बाकी अब ये परफॉर्म कैसे करता है वो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अब बात करते हैं गाइज इसके प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस अलग अलग वेबसाइट पे अलग अलग है। जहाँ से मैंने परचेज़ किया है वहाँ मुझे प्राइस पड़ा इसका 200, जो कि मैंने Meesho से परचेज़ किया था। अगर बात करते हैं अमेज़ोन की, वहाँ पे इसका प्राइस आपको 300 से 350 के आसपास मिलने वाला है। और फ्लिपकार्ट की बात करें तो गाइज वहाँ पे इसका प्राइस 400 से लेके 450 के आसपास होने वाला है। तो आप इसे Meesho से ट्राई कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाके परचेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं गाइज इसकी बैटरी के बारे में। तो इसके अंदर 5 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी है, जिसकी कैपेसिटी है 1200 mAh। दो से ढाई घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। अब बात करते हैं रनिंग टाइम की। अगर गाइज इसको आप हाई ब्राइटनेस पे रन करते हो तो ये डेढ़ से दो घंटे इजीली चल जाएगी, और अगर आप इसको लो ब्राइटनेस पे चलाओगे तो ये सिक्स टू सेवन आवर्स के आसपास चलने वाली है। तो गाइज अब बात करते हैं इसके वेट के बारे में। तो जो Headlamp का जो वेट है वो है 75 ग्राम, जो कि इसे लाइट वेट प्रोडक्ट बनाता है। अब बात करते हैं गाइज इसके मोड्स के बारे में। तो मैंने आपको दिखाया इसके अंदर पांच मोड्स हैं, दो कॉब लाइट में, दो एक्सपीई लाइट में और पांचवा फ्लैश लाइट, जिसमें दोनों बल्ब साथ में जलते हैं। गाइज अब मैं स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आपको दिखाता हूँ फर्स्ट मोड। ठीक है गाइज, तो मैंने तो गाइज ये है फर्स्ट मोड, आप देख सकते हैं पूरे रूम में रोशनी हो गई है। तो गाइज अब है ये इसका सेकंड मोड, जिसमें ये अपनी कैपेसिटी का 40% रन कर रही है। अब मैं स्विच करता हूँ एक्सपी लाइट पे। तो गाइज देख सकते हैं अब ये है हमारी एक्सपी लाइट। अब करता हूं मैं चौथे मोड पे। तो गाइज देख सकते हैं अब हमारी जो एक्सपी लाइट है वो अपने 40% कैपेसिटी पर रन कर रही है। अब स्विच करता हूं मैं अपने फिफ्थ मोड पे, जो कि है फ्लैश लाइट मोड, जिसमें दोनों लाइट एक साथ रन करती है। तो उसे ऑन करने के लिए मैं अपने पावर बटन को 2 सेकंड्स तक होल्ड करके रखूंगा, प्रेस करके।
तो गाइज ये मेरा फिफ्थ मोड, आप देख सकते हैं फ्लैश लाइट की तरह दोनों लाइट रन कर रही है। अब ऑफ करने के लिए मैं इसे एक और बार प्रेस कर देता हूँ तो लाइट ऑफ हो जाएगी। गाइस अब देखिए मैं अपने सिर्फ हैंड से ही मोशन कर रहा हूँ और इसे ऑन ऑफ कर रहा हूँ। अब बात करते हैं पर्पस की। तो गाइस इसे आप साइकिलिंग के लिए, हाइकिंग के लिए, क्लाइंबिंग के लिए, कैंपिंग के लिए और भी काफ़ी एक्टिविटीज़ है उनके लिए इसे परचेस कर सकते हैं। मैंने इसे कैंपिंग के पर्पस से परचेस किया है। तो गाइस अब बात करते हैं इसके कुछ फीचर्स के बारे में। तो जो इसका पहला फीचर है वो है वाटर एंड डस्ट प्रूफ। ये वाटर प्रूफ भी है और साथ साथ डस्ट प्रूफ भी है। दूसरा गाइस इंपैक्ट रेजिस्टेंस, इसको दो मीटर की हाइट से आप गिराओगे तो उसमें कोई नुकसान नहीं होने वाला। तीसरा गाइस रेंज, इसकी जो लाइट की रेंज है वो 230 डिग्री है। तो जो इस बल्ब की रोशनी है वो 230 डिग्री पे होती है। गाइस आई होप आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस प्रोडक्ट के रिगार्डिंग मिल गई होगी। तो आप डिसाइड कर सकते हैं आपको परचेस करना है या नहीं करना। अगर आपको करना है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से जाकर के परचेस कर सकते हैं।